अभी कुछ ही दिन हुए कि pathaan फिल्म में deepika की भगवा bikini पर बड़ा बवाल मचा। देश में जगह-जगह प्रदर्शन किया गया और ये कहा गया कि deepika ने न सिर्फ हिंदू धर्म का मजाक उड़ाया है, बल्कि भगवा रंग की bikini पहनकर गाना बनाया बेशरम रंग, यानी कि भगवा रंग को बेशरम रंग से जोड़ा गया है। और इसी बात को लेकर pathaan फिल्म पर बड़ा बवाल मचा था, कई जगह एफ I Rs भी हुई थी। और अब पॉर्न इंडस्ट्री का बड़ा नाम रह चुकी mia khalifa ने भगवा bikini में अपने कुछ हॉट पिक्चर्स डाले हैं। वैसे तो mia khalifa बता चुकी है कि वो पॉर्न इंडस्ट्री छोड़ चुकी है, वो अब अपने परिवार के साथ एक अच्छा टाइम स्पेंड करती है, लेकिन हाल ही में mia khalifa ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए सभी को हिलाकर रख दिया। अक्सर mia khalifa अपनी bikini की पिक्चर्स डालती रहती है, लेकिन इस बार जब pathaan की कंट्रोवर्सी हुई ही है, मामला गर्म है, तभी mia khalifa ने भगवा bikini में अपनी पूल के अंदर की हॉट पिक्चर्स पोस्ट करके सभी तरफ सुर्खियां बटोर ली है। mia khalifa सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव रहती है और आए दिन अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर कुछ ना कुछ वो पोस्ट करती रहती है, लेकिन इस बार जो mia khalifa ने पोस्ट किया है उसको लेकर अब वो सुर्खियों में आ गई है। लोगों का कहना है कि ये इंडिया में जो कंट्रोवर्सी हो रही है उसको बढ़ाने के लिए ही mia khalifa ने भगवा रंग की पिक्चर्स डाली है और कहीं ना कहीं deepika वाले भगवा रंग को mia khalifa ने सपोर्ट किया है। आपको बता दें कि pathaan फिल्म में deepika की जिस भगवा bikini पर अच्छी खासी चर्चा हुई, उस भगवा bikini पर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सीन है और सिर्फ गाने में ही ये bikini नहीं है, बल्कि गाने के बाद भी बहुत देर तक deepika padukone इसी bikini में नजर आई है। एक लॉन्ग शॉट है, बवाल मचने के बाद भी इस सीन को फिल्म से नहीं हटाया गया है।